पूरी दुनिया एक तरफ कोरोना वाइरस के कारण जो समस्या पादा हुई है जिंद्गियां बचाने के लिए दुनिया जंग लड़ रही है ऐसी संकट की घड़ी में हिंदुस्तान के भी केंद्र सरकार हो या राजसरकारे हो सभी डिपार्टमेंट और एक प्रकार से सभी नागरीक ये कोरोना वाइरस की लड़ाई में पिछले दो ढ़ाई महिने से लगे हुए एसे समाई साइकलोन का इतना बड़ा संकीर और वो भी सूपर साइकलोन भहती चिंता का विशे था बंगाल जाते जाते वो भुडिशा को भी कितना नुक्सान कर पाएगा ये हमेशा चिंता का विशे बना रहा लेकिन जिस प्रकार से यहां पर व्यवस्ताएं इंस्ट्रिटूस्टलाइज हुई हैं गाउं तक नागरीकों को क्या करना है ऐसे संकट के समय इसकी भली भाती जानकारी होने के कारण यहां जीवन बचाने में बहुत बड़ी सफलता मिली है और इसके लिए उडिशा के नागरीक उडिशा का प्रशासन और उडिशा के मुख्यमंत्री सिमान नविन बाबू उनकी पूरी टीम अभिनंदन के अधिकारी है लेकिन जब इत्री बड़ी प्राकूर्टी आपदा आती है तब संपत्ति का नुकसान तो होता ही है पच्चिम मंगाल की तुलना में उडिशा में उतना नुकसान नहीं हुआ है लेकिन जाते जाते भी पूंच पटक करके तो जाता ही है इसे प्रकार का संकट और इसलिए हाउसिंग में अग्रिकल्चर में पावर में कम्मुनिकेशन में इंफा सक्टर में जो नुकसान हुआ है तो मैंने आज पूरा डीटेल रिव्यू लिया है राज्य सरकार ने भी विस्तार से मेरे सामने सारी बाते रखी है यहां की सरकार की व्यवस्ता की तरफ से बहुत भी जल्द उसका अकलन करके रिपोर्ट बारत सरकार को मेलेगी भारत सरकार की टीम भी तत्काल यहां पहुचेगी और पूरी परिस्थित्य का रिव्यू करकर के लंबे समय के लिए रिलीफ हो, रिस्टोर करने की बात हो, रियेपेटिशन की बात हो, इन सारी चीजों को प्राथ्विक्ता देते हुए काम आगे बढ़ाये जाएगा, विकास ववस्था की रूप में देने का हमने निर्णय किया है, और बाकी आवश्चक्ता हैं, एक बार कम्प्लीट सर्वे होने के बाद, रियेविलेटिशन की पूरी योजना बनने के बाद, भारत सरकार भी कंदे से कंदा मिला करके, विकास की यात्रा में और संकर की घड़ी से बाहर निकलने के काम में पूरी तरह मदद करेगा, बहुत बहुत धन्यवाद,